राज्यसभा के सदस्य मैरी कॉम ने प्राइम मिनिस्टर मोदी और अमित शाह को लिखा कि मेरा राज्य जल रहा है, इसे बचाइए। क्यों Manipur धू धू करके जल रहा है, ये सोचने वाली बात है। भारत के लिए जनरली एक बात कही जाती है कि हमारे डाइवर्सिटी में ही यूनिटी है। कई बार ये डाइवर्सिटी ही कड़वाहट का कारण बन जाती है और ये कड़वाहट और खराब हो जाता है जब ये लगने लग जाए कि दूसरे की वजह से हमें नुकसान होगा, जब हम रहेंगे तो दूसरा नहीं रहेगा, तब ये खूनी संघर्ष में बदल जाता है। Manipur में आज खूनी खेल का यही कारण है। पूरी दुनिया में दो ही मेजर मामले हैं जिससे जंग होती है, एक है धर्म, दूसरा है जमीन। Manipur में दोनों शामिल है। हाल में ही Manipur हाईकोर्ट ने Manipur गवर्नमेंट को यह कहा कि आप अपना पक्ष क्लियर करो कि क्या वो एस टी स्टेटस मैती समुदाय को देना चाहते हैं या नहीं। अगर एस टी स्टेटस मैती समुदाय को मिल जाता है तो पहाड़ों में जमीन खरीद सकते हैं और दूसरा उनको जॉब में आरक्षण भी मिल जाएगा। इसी बात का विरोध कुकी और नागा समुदाय के लोग कर रहे हैं। विरोध कब खूनी संघर्ष में बदल गया पता ही नहीं चला। अब बात करते हैं कि ये फॉल्ट लाइन की हिस्टोरिकल और पॉलिटिकल रीजन क्या है और क्या ज्योग्राफिकल सिचुएशन है Manipur की। Manipur एक इंटरनेशनल बॉर्डर से सटा राज्य है। Manipur को ज्योग्राफिकली हम दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, प्लेन्स और पहाड़ी इलाका। जो प्लेन है टोटल Manipur के जमीन का टेन परसेंट आता है और यहीं पर मैती समुदाय के लोग रहते हैं जो कि सबसे लार्जेस्ट पॉपुलेशन चंक है, अराउंड सिक्सटी फोर परसेंट के करीब। मैती ग्रुप जो है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है, मैती पोंगल जो कि मुस्लिम है और मैती हिंदू। जो पहाड़ी इलाका है जो कि नब्बे परसेंट ज्योग्राफिकल इलाका है Manipur का, वहां पर कुकू और नागा समुदाय के ट्राइबल कम्युनिटीज रहती हैं और लगभग इनकी जो गिनती है चौंतीस परसेंट है टोटल Manipur के पॉपुलेशन में। अब अगर ज्योग्राफिकली Manipur की सिचुएशन देखें तो Manipur के नॉर्थ में नागा हिल्स हैं और Manipur के ईस्ट में Manipur ईस्ट हिल्स हैं, वेस्ट में असम है और वेस्ट Manipur हिल्स हैं। जो ईस्ट है वो म्यांमार से सटा हुआ है। अब ज्योग्राफिकल सिचुएशन समझ में आ जाता है कि म्यांमार से सटे Manipur में जो कुकी समुदाय के लोग हैं वो म्यांमार में भी हैं और Manipur में भी हैं, क्योंकि पोरस बॉर्डर है तो वहां से लोग आराम से आ सकते हैं, जा सकते हैं। इससे क्या हुआ कि जो कुकी समुदाय के लोग हैं उनकी गिनती बढ़ती जा रही है। Manipur में टोटल सोलह डिस्ट्रिक्ट्स हैं और यहां पर लगभग चौंतीस ट्राइबल कम्युनिटीज जो हैं रिकॉग्नाइज्ड हैं, जिसमें से पंद्रह नागा ट्राइब्स हैं, बाकी मिजो, जोमी, कुकी समुदाय के लोग हैं।
Manipur हिस्टोरिकली देखें तो Manipur एक प्रिंसली स्टेट था जहां पे कोंगलाई पाक नाम के किंगडम का राज था। हमेशा से नॉर्थ से नागा समुदाय का अटैक हो जाता था, तो राजा ने कुकी समुदाय जो म्यांमार में रहती थी उनको बुलाकर बॉर्डर एरिया में बसा दिया, क्योंकि कुकी जो थे नागा की तरह ही वेरियर क्लास थी। जब आजाद हुए नाइनटीन फोर्टी नाइन में तो Manipur एज ए यू टी बना, लेकिन जब नागा मूवमेंट शुरू हुआ तो ये कुकी समुदाय और मैती समुदाय भी इसका विरोध करने लगे और इनमें भी इंसर्जेंसी ग्रुप खड़े हो गए। धीरे धीरे कुकी समुदाय ने भी अलग से स्टेटहुड की डिमांड कर दी, जो कि मैती समुदाय को पसंद नहीं आया, जिसकी वजह से दोनों में कड़वाहट पैदा होगी। जो कि शुरू में कुकी समुदाय मैती समुदाय को बचाने आई थी, आज एक दूसरे के जानी दुश्मन बन गए। नाइनटीन सेवेंटी टू में Manipur को नाइनटीन स्टेटहुड का दर्जा मिला, तो भी ये प्रॉब्लम शांत नहीं हुई, क्योंकि कुकी समुदाय म्यांमार से भी जुड़े हुए हैं, इसीलिए कुकी समुदाय की गिनती बढ़ती जा रही और धीरे धीरे ये ट्राइबल क्लैश, कल्चरल क्लैश होता रहा, जिसकी वजह से नागा समुदाय नॉर्थ में शिफ्ट हो गए और साउथ में खासतौर पर चूराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट्स में कुकी समुदाय के लोग इकट्ठे हो गए, यानी कि मेजोरिटी यहाँ होगी। हालांकि बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में भी कुकी समुदाय, लेकिन यहाँ पर ज्यादा है और बॉर्डर लगने की वजह से ये कुकी समुदाय के लोग यहाँ और म्यांमार आराम से आ जा सकते हैं। मगर जब से मिलिट्री जनता का राज शुरू हुआ है म्यांमार के अंदर कुकियों पर बहुत जातियां हो रही हैं, जिसकी वजह से वहां के लोग भाग भाग के Manipur में बस रहे हैं, जिसकी वजह से कुकी समुदाय की गिनती बढ़ रही है। यही प्रॉब्लम है मैती समुदाय, क्योंकि मैती समुदाय का मानना है कि नाइनटीन फोर्टी नाइन राजा के समय वो एस टी पॉपुलेशन ही थे, मगर क्योंकि म्यांमार से कुकी समुदाय के लोग आई जा रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी गिनती बढ़ रही है और जो नाइनटीन फोर्टी नाइन में सिक्सटी नाइन परसेंट थे, अब वो लगभग उनका मानना है कि चौवालीस परसेंट पे आ गए हैं, जिससे उनका एरिया भी कम हो रहा है और साथ में उनकी गिनती भी कम हो रही है। इसीलिए वो अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं और एस टी स्टेटस चाहते हैं। अब ऐसा क्या करें कि ये यूनिटी एंड डाइवर्सिटी बनी रहे और फॉल्ट लाइन जो म्यांमार में कम हो। अभी भी इंडिया इन मेकिंग है, यानी कि भारत एक देश अभी पूरी तरह से बना नहीं। आज भी लोग अपने आप को रिलीजन, रेस और क्षेत्र के हिसाब से आइडेंटिफाई करते हैं, भारतीय कम कहते हैं और खास तौर पे नॉर्थ ईस्ट के लोग तो वैसे ही कट ऑफ हैं और मेन लैंड के लोग तो उन्हें चाइनीज या म्यांमारीज या नेपाली ही समझते हैं। सरकारों को चाहिए कि नेशन इन the making पे और जोर दें ताकि वहां के लोग भी अपने आप को प्राउड फील करें भारतीय कहला के। साथ में जो फॉल्ट लाइंस हैं उसका मिसयूज ना करें ये पॉलिटिकल पार्टीज, क्योंकि वोट पोलराइजेशन के चक्कर में वो ऐसे फॉल्ट लाइंस को और बढ़ावा दे देते हैं जो बाद में वॉलेंस का रूप ले लेता है। अभी में जो जॉब है वो भी एक कारण बना हुआ है, क्योंकि जॉब ज्यादा है नहीं और टूरिज्म ज्यादा फैल नहीं रहा, जिसकी वजह से लोगों के पास ज्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं है। इसलिए सरकारों को चाहिए कि और अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जाए ताकि लोगों को सिर्फ सरकारी जॉब ही नहीं बल्कि प्राइवेट जॉब और अपना बिजनेस करने की भी अपॉर्चुनिटी मिले, ताकि ये फॉल्ट लाइन कम हो और वो और भारतीय कहलाएं। अंत में एक गीता का सार, तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो, तुमने क्या पैदा किया जो नष्ट हो गया, जो तुमने लिया यहीं से लिया और यहीं रह जाएगा। तुम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ जाओगे। जो तुम्हारा आज था वो कल किसी और का हो जाएगा। परिवर्तन संसार का नियम है, ईश्वर सब देख रहा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद लगी तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ शेयर करें। Thank you.